हाय फ्रेंड्स, क्या आपके मन में भी ये प्रश्न है कि अगर मेरे पास पैसा हो तो मैं कहाँ निवेश करूँ जहाँ मुझे सबसे ज़्यादा रिटर्न मिल जाए? और आप देखेंगे कि यूट्यूब पर इस विषय को लेकर बहुत सारे वीडियोस हैं। कोई कहता है share market में invest करो, कोई कहता है gold में, कोई property में, कोई बिजनेस में। आप अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग राय आपको देने के लिए हमेशा तैयार रहता है। लेकिन where to invest, ये डिसीजन लेना अपने आप में एक सबसे टिपिकल टास्क और टिपिकल काम है। और किसी की गाइडेंस के आधार पर अगर आप ऐसा करते हैं ना, तो आपको अभी भी पछतावा होगा और भविष्य में भी पछतावा होगा। इस बात को समझने के लिए मैं एक परिवार की कहानी आपको बताता हूँ। एक परिवार के पांच भाई जब एक साथ थे तो उनकी जब property का बंटवारा हुआ तो लगभग 10 लाख रुपए की वो सारी property सेल हुई। और 10 लाख रुपए की property सेल करने के बाद हर एक भाई को 2-2 लाख रुपए मिल गए। और वो कौन थे? देव, करण, सुधीर, विनोद एंड लल्लन सिंह। इन पांचों भाइयों को उनके पिताजी ने 2-2 लाख रुपए दिए और ये कहा कि आप अपने भविष्य को खुद निर्धारित करो कि आप अपने पैसे को कैसे निवेश करेंगे। और दोस्तों कहते हैं ना कि अनुभव के आधार पर हम निवेश करते हैं और भविष्य में पैसे की ग्रोथ के आधार पर भी हम निवेश करते हैं। या हम ये सोचकर भी निवेश करते हैं कि मेरा पैसा कहाँ सेफ है, या हम ये सोचकर भी निवेश करते हैं कि भविष्य में आने वाला रिटर्न कितना होगा। और हर व्यक्ति अपने पास्ट परफॉर्मेंस या अनुभव के आधार पर ही निवेश करता है। तो इन पांचों भाइयों ने भी ऐसा ही किया। इन पांचों भाइयों ने 2-2 लाख रुपए निवेश किए और हर व्यक्ति ने अपनी शिक्षा, योग्यता, काबिलियत और अनुभव के आधार पर निवेश किया। और शायद हम किसी भी व्यक्ति के निवेश को गलत नहीं कहेंगे। सुधीर ने, विनोद ने, लल्लन सिंह ने, देव ने, करण ने, सब ने निवेश किया और सबने 2-2 लाख रुपए का सेम निवेश किया। लेकिन उसके बावजूद भी इन सभी को मिलने वाला जो रिटर्न था ना, वो बिल्कुल डिफरेंट था। देव ने 2 लाख रुपए 20 साल के लिए fd में लगा दिए। कहाँ पे लगा दिए? fd में। और कहते हैं कि fd में पैसा लगाया है तो सेफ एंड सिक्योर्ड है और एक फिक्स परसेंटेज ऑफ रिटर्न वहाँ मिलने वाला है। करण ने वही पैसा gold में लगा दिया। उसने gold खरीदा और एक तरह से gold को स्टोर कर लिया अपने पास। सुधीर ने वही पैसा invest कर दिया land में, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हर कुछ समय बाद land की वैल्यू मल्टीप्लाई हो जाती है और वो कितनी मल्टीप्लाई होगी इस बात पर डिपेंड करता है कि वो land कहाँ था, भविष्य में गवर्नमेंट ने क्या-क्या प्रोजेक्ट वहाँ पर बनाए, या कौन-कौन सी ऐसी दिक्कतें थी जो भविष्य में उस land की तरफ आ गई जिसकी वजह से उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई या घट गई या उतनी नहीं बढ़ी जितनी बढ़नी चाहिए थी। इसके अलावा विनोद ने सोचा ना तो मैं gold खरीदूंगा, ना ही मैं property में invest करूंगा, ना ही मैं fd करूंगा, मैं स्टार्ट करूंगा अपना खुद का बिजनेस। और लल्लन सिंह जो बहुत अपने आप को इंटेलिजेंट समझता था, उसने कहा कि ये सारा का सारा पैसा मैं share market में invest करूंगा। दोस्तों पूरे विश्वास के साथ कहता हूं, आपको लगेगा कि हर व्यक्ति ने सही सोचकर invest किया। और बात भी है, हम इन्हीं इन्वेस्टमेंट्स को सेफ इन्वेस्टमेंट मानते हैं और ये मानते हैं कि भविष्य में आपका पैसा कई गुना होने वाला है इसमें। तो देखते हैं, अगर ये इन सभी लोगों ने सन 2000 में ये पैसा invest किया था, तो आज 2020 में इनका ये पैसा कितना हो गया, इस बात को हम पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर कैलकुलेट कर लेते हैं। मतलब मैं बात कर रहा हूं सन 2000 से 2020, क्योंकि आप भविष्य की प्रेडिक्टेबिलिटी पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर ही निकालते हैं। और हम ही क्या, हर व्यक्ति अपनी लाइफ का जो डिसीजन लेता है ना, वो अपने पास्ट एक्सपीरियंस के आधार पर लेता है। फाइन। तो देव ने जो पैसा fd में डाला था वो 2 लाख रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.5% उसको फिक्स मिला, तो 2 लाख रुपए पे जो इंटरेस्ट मिला ना वो तो 5,26,231 रुपए, और 20 साल बाद उसका पैसा 7,26,231 रुपए हो गया। फाइन। अगर आप ठीक से देखें कि 20 साल में इन्फ्लेशन गैप कितना बड़ा है, मुद्रास्फीति की दर कितनी बड़ी है, उसके आधार से इस पैसे की कोई वैल्यू नहीं है। जबकि कहते हैं fd में डिपॉजिट किया हुआ पैसा सबसे सेफ है और सिक्योर्ड इनकम आपको मिलने वाली है। फाइन। करण ने वही जो पैसा gold में invest किया था, 2000 सन 2000 में जो gold का रेट था ना वो 4400 रुपये प्रति 10 ग्राम था, प्रति 10 ग्राम मतलब एक तोले सोना था वो 4400 रुपये का था। इसके हिसाब से 2 लाख रुपए का gold उसने खरीदा और 2020 आते आते उस gold की वैल्यू 48,650 रुपये प्रति 10 ग्राम हो गई। मतलब वही gold जो 4400 के रेट पर उसने 2 लाख रुपए में खरीदा था वो अब 48,650 रुपये के रेट पर हो गया। उसकी वैल्यू हो गई 21,90,000, मतलब लगभग 22 लाख रुपए। अब देखिए यहां पर invest किया था 2 लाख और मिलने वाला पैसा कितना हुआ, 7.25 लाख। यहां invest किया था 2 लाख और यहां पर वैल्यू कितनी हो गई, लगभग 22 लाख रुपए। और जो सुधीर था उसने वही पैसा land में invest किया, 2 लाख रुपए जो land में invest किया था आज उसकी वैल्यू 20 साल बाद 25 लाख रुपए हो गई। फ्रेंड्स, land पर भी ना बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो डिपेंड करते हैं उसकी भविष्य में वैल्यू क्या होगी। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने एक ऐसी जगह घर खरीदा जहाँ property की वैल्यू बहुत सस्ती है, अचानक गवर्नमेंट का कोई प्रोजेक्ट आया और आपके घर के पास से एक हाईवे निकला, या पता चला कि वहाँ पर एक एयरपोर्ट बन गया, पता चला गवर्नमेंट का कोई बेहतर प्रोजेक्ट वहाँ पर आ गया, तो आपके land की वैल्यू कई गुना बढ़ गई। लेकिन उस प्रोजेक्ट के आने के बाद भी बहुत सारे लोगों के land की वैल्यू घट गई। जैसे मैं दिल्ली का एग्जाम्पल बताता हूँ, नारायणा विहार पर जो रोड है उस रोड पर सबकी लाइन से एक प्राइम लोकेशन की property थी, लेकिन वहाँ पर फ्लाईओवर आया तो जिस व्यक्ति की बिल्डिंग के ठीक सामने फ्लाईओवर का पिलर आया उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई, मतलब उतनी नहीं बढ़ी जितनी बढ़नी चाहिए थी। जबकि जिस व्यक्ति के सामने फ्लाईओवर एंड हुआ उसकी property की वैल्यू 50 गुना बढ़ गई। तो ये डिपेंड करता है कि भविष्य में कौन सा प्रोजेक्ट आएगा या कौन सी ऐसी चीज़ आएगी जो आपकी property की वैल्यू को बढ़ा देगा, या भविष्य में वो property शून्य भी हो सकती है। मैं कई बार आपको एक एग्जाम्पल बता चुका हूँ। एक बार क्या हुआ था, एक व्यक्ति ने property खरीदी और जब property खरीदी तो गवर्नमेंट ने रोड चौड़ा करने के प्रोजेक्ट को लिया और वहाँ पर उसकी property सारी जो पेपर वैल्यू होती है, सर्कल वैल्यू होती है, उसके हिसाब से उसको सरेंडर करनी पड़ गई। तो ये डिपेंड करता है कि भविष्य में आने वाले प्रोजेक्ट क्या होंगे जिसके हिसाब से आपकी property की वैल्यू डिफाइन होगी। जिस व्यक्ति ने बिजनेस में invest किया था, कहते हैं ना कि बिजनेस में तो कोई लिमिट नहीं है आगे बढ़ने की, हाई रिस्क भी है। हो सकता है वो 2 लाख रुपए आपके 2 करोड़ हो जाते, 10 करोड़ हो जाते, 50 करोड़ हो जाते। हो सकता है वो 2 लाख रुपए आपके जीरो हो जाते, आपने बिजनेस शुरू किया, वो पैसा आपका वेस्ट हो गया, आपको लॉस हो गया। हो सकता है 2 लाख रुपए होने के बाद भी आप कर्जदार हो जाते, आपको लगता है कि भविष्य में बिजनेस बढ़ेगा, आप कर्जा लेकर बिजनेस में और लगाते गए और लगाते गए, एक समय ऐसा आया कि बिजनेस भी बंद हो गया और आपके ऊपर 10-20 लाख का कर्जा भी हो गया। तो ये डिपेंड करता है सर्कमस्टांसेस पर। आप भविष्य को केवल प्रिडिक्ट कर सकते हैं, भविष्य में आने वाली अपार संभावनाओं के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन भविष्य में क्या होगा इस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है। ठीक उस तरह से लल्लन सिंह ने share market में invest किया। कहते हैं ना कि share market में invest करोगे तो पैसा बढ़ेगा। हाँ बिल्कुल बढ़ेगा, लेकिन कई बार ऐसा देखा गया कि share market के बढ़ने के बाद भी बहुत सारे लोगों का पैसा जीरो हो गया। पीयरलेस जैसा एक शेयर आया था जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा थी और आज के समय पर उसकी वैल्यू शून्य हो गई है। कुछ शेयर ऐसे आए थे जिनकी वैल्यू कुछ सैकड़ों रुपए थी और वो लाखों रुपए, हज़ारों रुपए हो गई है। मतलब अगर मैं एमआरएफ शेयर की बात करूं तो 100-200 रुपए का शेयर था, अड़तालीस हज़ार रुपये, पचास हज़ार रुपये का शेयर हो गया। तो लेकिन हम बात करते हैं कि share market की वैल्यू उस समय पर क्या रही होगी। सन 2000 में निफ्टी 6000 पॉइंट था, मतलब अगर 6000 रुपये आपने निफ्टी में सन 2000 में लगाए होते तो 2020 में जो निफ्टी था वो चौवन हज़ार पहुंच गया। इसका मतलब आपके 6000 रुपये की वैल्यू चौवन हज़ार रुपये हो जाने वाली थी, मतलब लगभग 9 गुना आपके पैसे की वैल्यू बढ़ जाती अगर आप केवल निफ्टी को देखते हुए निफ्टी की वैल्यू के हिसाब से ही invest कर देते, है ना। तो इसका मतलब आपके जो 2 लाख रुपए थे वो बढ़कर 18 लाख रुपए हो जाने वाले थे, क्योंकि आपको 9 गुना, 9 टाइम आपको रिटर्न मिलने वाली है। इसीलिए फ्रेंड्स मैं आपको कहता हूं कि अपना डिसीजन वाइजली लो। कभी भी किसी भी एक तरह के इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू पर invest ना करें, क्योंकि जब आप एक ही तरह के एक ही तरह की अपॉर्चुनिटी पे आप invest करते हैं तो हो सकता है आपका पैसा जीरो हो जाए, हो सकता है वो कई गुना मल्टीप्लाई हो जाए। वॉरेन बफे ने भी एक बात कही थी कि do not put all eggs in single basket, एक ही बास्केट में सारे अंडे ना रखें, क्योंकि अगर बास्केट गिरी तो सारे अंडे एक साथ फूट जाएंगे। इसीलिए आप सही तरीके से डिसीजन लें कि आपको अपनी इनकम को किस तरह से अलग अलग इन्वेस्टमेंट में डाइवर्सिफाई करना है ताकि आपको कहीं से भी रिटर्न मिले, आप हमेशा ग्रोथ की ओर रहें। और फ्रेंड्स इन्वेस्टमेंट का ना एक ही उसूल है, इन्वेस्टमेंट आप कहीं भी कर दो, आपके सामने बहुत सारी भविष्य में ऐसी अपॉर्चुनिटीज आएंगी जब आपको लगेगा कि काश मैंने यहाँ निवेश किया होता। जैसे कहते हैं ना बहुत सारे लोग, एमआरएफ का शेयर खरीदा होता तो आज आपके शेयर की वैल्यू अड़तालीस हज़ार रुपये होती, इस कंपनी का शेयर खरीदा तो इतना होता, येस बैंक का शेयर खरीदा होता तीन सौ रुपये का तो वो आज आठ रुपये का होता, एचडीएफसी का शेयर खरीदा होता सौ रुपये का तो आज वो दो हज़ार रुपये का होता। तो क्या होता, इसकी प्रिडिक्शन को छोड़ते हुए आप अपने इनकम को, अपने निवेश को अलग अलग तरीके से डाइवर्सिफाई करें ताकि आपको मिलने वाला रिटर्न कहीं ना कहीं से बेहतर तरीके से आपको मिलता रहे और जहां से भी लॉस हुआ है उसको आप आसानी से रिकवर कर सकें। हम जब भी property में invest करते हैं ना तो एक तरह की property में invest नहीं करते। हमने फ्लैट्स भी लिए, हमने land भी लिए, हमने कॉमर्शियल land भी लिए, हमने एग्रीकल्चर land भी लिए, हमने इंडस्ट्रियल land भी लिए। कभी भी नहीं पता होता कि कहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्रोथ आने वाली है। केवल फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ के आधार पर ही आप निवेश करते हैं। इसीलिए सोच समझ के निवेश करें कि आप अपनी गाढ़ी कमाई को कहां पर लगाएं ताकि आपको मिलने वाला रिटर्न बहुत बेहतर हो। फ्रेंड्स, यदि आपके मन में इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।